शादी का सीजन है, शॉपिंग भी करनी है और कोरोना का भी डर है। ऐसे में आपको घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। बिग ब्लिस है आपके साथ। अभी डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप और सिर्फ दस मिनट में पाए अपना सारा सामान। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार, जानेंगे इस कारोबारी सप्ताह मेजर agri commodities यानी कृषि फसलों में क्या रुझान देखने मिलेगा। शुरुआत मसाला कॉम्प्लेक्स से करते हैं। हमने देखा कि हल्दी में सात हज़ार आठ सौ पचास के नए रिसेंट लोज बनते हुए देखे, जिसके बाद आठ हज़ार तक की भी क्लोजिंग आते हुए देखी है। तो इसके साथ ही जो हमने पिछले हफ्ते डिस्कस किया था सात हज़ार आठ सौ पचास के लक्ष्य आ सकते हैं, वो फ़िलहाल अचीव होते हुए दिखे और ऐसा लगता है कि कुछ दिनों तक ये लेवल होल्ड कर पाएगा और अपसाइड में हमें आठ हज़ार एक सौ से आठ हज़ार एक सौ पचास तक के भी स्तर देखने मिलेंगे। हालांकि अब भी ओवरऑल जो ट्रेंड है या रुझान है वो नीचे की तरफ बना रहेगा, यानी जो उछाल आएगा भी वो सीमित या लिमिटेड होगा और आठ हज़ार दो सौ के ऊपर फ़िलहाल प्राइसेस जाते हुए नहीं दिखती। तो एक शॉर्ट कवरिंग मूव जिसे कहते हैं आने वाले कुछ दिनों में देखने ज़रूर मिल सकती है, लेकिन अपसाइड कैप्ड रहेगा आठ हज़ार एक सौ पचास के करीब। वहीं धनिया की बात करें तो हमने धनिया में भी जो एक पिछले लोस थे यानी कि दस हज़ार आठ सौ से दस हज़ार नौ सौ के बीच, वहाँ पर स्थिरता आते हुए देखी है और ग्यारह हज़ार के ऊपर के क्लोज भी आते हुए देखे हैं। ऐसा लगता है कि धनिया में भी उछाल देखने मिलेगा। फिलहाल ग्यारह हज़ार तीन सौ के करीब की क्लोजिंग आई है और आने वाले कुछ सेशंस में ग्यारह हज़ार छः सौ से ग्यारह हज़ार छः सौ पचास तक के स्तर हमें देखने मिल सकते हैं। तो इमीडिएट तौर पर जो भी डिप आते हुए दिखे यानी दोबारा अगर ग्यारह हज़ार के करीब प्राइसेस दिखें तो वहाँ पर बाइंग ऑन डिप्स किया जा सकता है ग्यारह हज़ार छः सौ पचास के लक्ष्य के लिए। वहीं जीरे में भी हमने बीस हज़ार आठ सौ पचास से बाईस हज़ार दो सौ की जो एक रेंज की बात की थी, तो इस इस दायरे का या इस रेंज का जो निचला छोर है वो फ़िलहाल प्राइसेस ने छुआ और जीरे में भी हमें बीस हज़ार आठ सौ पचास तक के स्तर देखने मिले, लेकिन वहाँ से दोबारा बाइंग आते हुए दिखी है। तो ऐसा लगता है कि ये बाइंग सस्टेनेबल है और आने वाले दिनों में एक उछाल बाईस हज़ार दो सौ तक आता हुआ दिखेगा। लेकिन जिस प्रकार हमने पहले डिस्कस किया है कि एक दायरे में ही कुछ समय और जीरे के प्राइसेस रहेंगे, तो वही मैं कहना चाहूँगा कि वही एक रुझान देखने मिलेगा। हालांकि अगर मैं लंबी अवधि की बात करूं यानी आज से एक क्वार्टर या एक तिमाही की बात करूं तो मुझे लगता है कि साढ़े तेईस हज़ार से चौबीस हज़ार तक के लेवल भी ओवरऑल हमें देखने मिल सकते हैं। तो शॉर्ट टर्म बेसिस एक दायरे में होगा या रेंज बाउंड होगा कारोबार, लेकिन लंबी अवधि में चौबीस हज़ार तक के भी लेवल हमें जीरे में देखने मिलेंगे। वहीं पर अगर ग्वार कॉम्प्लेक्स की बात करें तो जो पाँच हज़ार नौ सौ से छः हज़ार एक सौ का दायरा था वो फ़िलहाल नीचे की तरफ टूटा है। हालांकि कच्चे तेल में अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में अब भी तेज़ी का माहौल है, लेकिन वो फ़िलहाल ग्वार सीड और ग्वार गम में रिफ्लेक्ट नहीं हो पा रहा है। खास करके ग्वार गम में हमने देखा कि ग्यारह हज़ार तीन सौ के जो स्तर थे जो पिछले हफ्ते तक होल्ड हो रहे थे वो टूटते हुए दिखे। तो ऐसा लगता है कि फ़िलहाल ग्यारह हज़ार तीन सौ के जब तक नीचे प्राइसेस सस्टेन हो रही हैं तब तक दस हज़ार सात सौ से दस हज़ार छः सौ पचास तक भी ये फॉल आ सकता है। तो फ़िलहाल जो तेज़ी का रुख है वो नेगेट हुआ है और मैं कहूँगा कि यहाँ से करीबन ढाई से तीन फीसदी की और गिरावट हमें ग्वार गम में देखने मिलेगी। वहीं अगर ग्वार सीड की बात करें तो पाँच हज़ार नौ सौ के जब तक नीचे ट्रेड हो रही है तब तक ऐसा लगता है कि इमीडिएट तौर पे पाँच हज़ार छः सौ और उसके बाद पाँच हज़ार चार सौ पचास तक के स्तर भी देखने मिलेंगे। हालांकि अगर मैं लंबी अवधि की बात करूं तो ओवरऑल एक सीमित दायरे में ही ट्रेड होगा, यानी मैं नहीं समझता कि पाँच हज़ार चार सौ के नीचे फ़िलहाल प्राइसेस जाएंगी। और वहीं पर अपसाइड में छः हज़ार छः सौ से छः हज़ार सात सौ तक जो एक पोजिशनल लिमिट है वो बरकरार रहेगी। वहीं ग्वार गम में भी अगर मैं पोजिशनल लेवल की बात करूं तो दस हज़ार दो सौ के नीचे जाता हुआ नहीं दिखता डेली क्लोजिंग बेसिस, और अपसाइड में बारह हज़ार दो सौ जो है उसके ऊपर जब तक price नहीं निकलती तब तक एक सीमित दायरे में कारोबार हो सकता है। वहीं अगर मैं कैस्टर की बात करूं तो यहाँ पर हमें शुरुआती दिनों में पिछले हफ्ते के थोड़ी बहुत नरमी दिखाई दी प्राइसेस में, लेकिन हफ्ते का क्लोज़ आते आते हमने price को जो है वो निचले स्तरों से दोबारा बाइंग अट्रैक्ट करते हुए देखा है। सात हज़ार तीन सौ के करीब के लोस थे, सात हज़ार पाँच सौ के करीब के क्लोजिंग है। ऐसा लगता है यहाँ से सौ से डेढ़ सौ रुपये की और बढ़त हो सकती है, यानी आने वाले हफ्ते में करीबन डेढ़ से दो फीसदी की और बढ़त हो सकती है। लेकिन फिर भी मैं यही मेंटेन करूँगा कि सात हज़ार आठ सौ का जो हाइज़ बने थे वो फ़िलहाल निकलने की उम्मीद नहीं दिखाई दे रही है, यानी एक दायरे का कारोबार होगा और शुरुआती दिनों में ये दायरा ऊपरी तरफ रह सकता है, लेकिन सात छः सौ पचास के ज़्यादा ऊपर फ़िलहाल जाता हुआ नहीं दिखता है। आ, वहीं अगर कॉटन की बात करें तो पिछले हफ्ते हमने नरमी आने की बात की थी काफ़ी हफ्तों के बाद या काफ़ी महीनों के बाद, क्योंकि जैसे हमने डिस्कस किया था कि पैंतालीस हज़ार पाँच सौ, अड़तालीस हज़ार और उसके बाद पचास हज़ार दो सौ, ये सारे ही लक्ष्य पोजिशनली जो हमने काफ़ी पिछले महीनों में डिस्कस किए हैं वो हासिल हो चुके हैं। तो फ़िलहाल एक करेक्शन की बाज़ार को ज़रूरत थी और हमने देखा कि जून वायदा जो है वो चवालीस हज़ार के नीचे जाता हुआ दिखा। हालांकि हफ्ते का क्लोज़ आते आते हमने छियालीस हज़ार दो सौ के ऊपर के क्लोज़ आते हुए देखे हैं। ऐसा लगता है कि काफ़ी बढ़िया एक करेक्शन हमने देख ली है, पचास हज़ार दो सौ से लगभग चवालीस हज़ार की करेक्शन हमने देखी है और इसके बाद दोबारा जो तेज़ी है वो रिज्यूम हो सकती है। यानी यहाँ से जब तक चवालीस हज़ार के स्तर होल्ड कर पा रहे हैं, जो भी डिप मिले वहाँ पर बाइंग करके चला सकता है। इमीडिएट तौर पर अड़तालीस हज़ार का ही पहला लक्ष्य होगा और यदि वो भी क्रॉस हो जाता है तो पचास हज़ार दो सौ तक के दोबारा हमें ऊंचाइयाँ देखने मिल सकती हैं, यानी करंट लेवल से या थोड़ी सी डिप अगर मिले तो बाइंग ऑन tips करके चला सकता है और तेज़ी के पूरे आसार अब भी दिख रहे हैं क्योंकि एक बड़ी करेक्शन ऑलरेडी देख चुके हैं। वहीं कॉटन सीड oil के या बिनौला खल की बात करूं तो जो एक दायरा बना हुआ है दो सात सौ पचास से लेकर दो हज़ार नौ सौ पचास का, फ़िलहाल वही दिख रहा है सस्टेन होता हुआ। हालांकि आने वाले हफ्ते में तेज़ी के साथ ट्रेड करने की उम्मीद दिखाई दे रही है कॉटन सीड oil cake में, और दो हज़ार नौ सौ पचास का जो ऊपरी दायरा है फ़िलहाल प्राइसेस छूने की पॉसिबिलिटी दिखा रही हैं। तो यहाँ से डाउनसाइड लिमिटेड है, सीमित है, और यहाँ से बाइंग करना सही रहेगा दो हज़ार सात सौ पचास के नीचे के स्टॉप लॉस लेकर अपसाइड में दो नौ सौ पचास और उसके बाद अगर price और बढ़त दिखाती हैं तो हो सकता है हम तीन हज़ार बीस तक के स्तर भी देख पाएँ, इसलिए यहाँ पर भी बाइंग की आशंका बनी हुई है। वहीं एडिबल oil कॉम्प्लेक्स में हमने रिफाइंड oil में फ़िलहाल गिरावट का दौर जारी रहते हुए देखा। हालांकि पंद्रह सौ बीस के करीब ऐसा दिखाई पड़ रहा था कि मांग उभर के आएगी, लेकिन फ़िलहाल पंद्रह सौ के स्तर के क्लोजिंग दी गई है, तो ऐसा लगता है कि थोड़ी देर और गिरावट जारी रहेगी और हम चौदह सौ अस्सी तक के भी स्तर देख पाएंगे, यानी पंद्रह सौ बीस से पंद्रह सौ तीस के उछाल पे फ़िलहाल बिकवाली करके ही चलना सही रहेगा। हालांकि ओवरऑल मैं अभी भी समझता हूं कि चौदह सौ अस्सी से ज़्यादा नीचे दाम जाना डिफ़िकल्ट लग रहा है और हम वहाँ से एक शॉर्ट कवरिंग मूव पंद्रह सौ पचास का आने वाले दो हफ्तों में देख पाएंगे। वहीं सोयाबीन की बात करूं तो सात हज़ार के नीचे के स्तर देखने मिले हैं। हालांकि ऐसा लगता है कि यहाँ से रिफाइंड सोया oil की तरह ही आ, सोयाबीन में भी डाउनसाइड जो है, यानी निचले स्तर यहाँ से सीमित दिखाई दे रहे हैं, लिमिटेड दिखाई दे रहे हैं। छः हज़ार आठ सौ पचास से बहुत ज़्यादा गिरावट मुझे नहीं दिखती। हालांकि शुरुआती दौर में रिफाइंड सोया oil की तरह यहाँ पर भी दो से ढाई फीसदी की गिरावट और हो सकती है, लेकिन छः आठ सौ पचास के बाद मैं समझता हूँ आने वाले दो से तीन हफ्तों में सात हज़ार तीन सौ तक के भी दाम देखने मिल जाएंगे। तो फिलहाल short term basis edible oil complex में गिरावट का रुख जारी रहेगा, लेकिन गिरावट जो है वो सीमित रहने की उम्मीद दिखाई दे रही है। तो ये था एक जायज़ा कि जो मेजर agri commodities है उनमें आने वाले दिनों में क्या रुझान देखने मिलेगा। धन्यवाद।
फ्रेश दूध और सब्जी के लिए अब घंटों इंतजार नहीं। बिग ब्लिस पर ऑर्डर करें और दस मिनट में पाएं अपने घर फ्रेश दूध और सब्जी। तुरंत डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप, खुशियों की अपनी दुकान।